जी मैं स्वागत करता हूं कि आनंद मोहन जी की अगर रिहाई करवाते हैं, मेरे लिए बहुत खुशी है व्यक्तिगत रूप से। दूसरी रूप है Shahbuddin की भी जैसे रिहाई करवा दें तो
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप LiveCities देख रहे हैं। बिहार में ये 2020 चुनावी साल है। एनडीए लगातार ये कह रहा है कि ऑल is well है, सब कुछ ठीक है, लेकिन महागठबंधन की स्थिति क्यों डगमगा रही है? क्यों बार बार जीतन राम मांझी ये कह रहे हैं कि कोऑर्डिनेशन कमेटी बनना चाहिए? क्या ऑल is well है इस वक्त? RLSP के वरिष्ठ नेता Madhav Anand जी हैं, ऑल is well है आप लोगों में?
एकदम Alok ji all is well है। और
नहीं, ऑल is well Manjhi ji बार बार कह रहे हैं कोऑर्डिनेशन कमेटी, तेजस्वी ध्यान नहीं दे रहे हैं।
नहीं, तो माधव मांझी जी का महागठबंधन के अगेंस्ट में तो नहीं बोल रहे हैं। वो कह रहे हैं कि कुछ उनकी डिमांड है, कोऑर्डिनेशन कमेटी की डिमांड है। वो कह रहे हैं कि समय से पहले जो है सीट का निर्धारण हो जाना चाहिए, कौन सी पार्टी कितनी सीट पे चुनाव लड़ेगी, उनकी मांग है। और ये मांग तो कोई भी व्यक्ति कर सकता है पॉलिटिकल पार्टी होने के नाते, भाई उनके अपने कार्यकर्ताओं को भी संदेश देना होता है। तो निश्चित रूप से उसी दिशा में वो बोलते हैं। महागठबंधन के अगेंस्ट में मांझी जी ने कुछ नहीं बोला। और मांझी जी हम लोगों के वरिष्ठ नेता हैं, महागठबंधन के कद्दावर नेताओं में से एक हैं, बहुत बड़े चेहरे हैं। तो मुझे नहीं लगता है कि महागठबंधन के खिलाफ आज तक उन्होंने एक शब्द भी जो है सो बोला है।
तो
और जो उनकी मांग है उस मांग पे निश्चित रूप से आरजेडी सबसे बड़ी पार्टी है, सबसे बड़ी पार्टी, उसकी भूमिका जो है सो बहुत अहम है महागठबंधन में। वक्त आने पे मुझे लगता है दिल्ली का चुनाव में भी जो है, दिल्ली के चुनाव में भी आरजेडी जो है सो वहाँ चुनाव लड़ रही है, तो स्वाभाविक है उसके बाद जो है सो बिहार का ही चुनाव बचेगा। तो हम सब लोग मिलके जो है सब कुछ
नहीं, वहाँ पर तो कांग्रेस के साथ अलायंस करके एकजुटता दिखा दी, बिहार में एकजुटता दिखा पाएंगे?
क्यों नहीं दिखा पाएंगे? अरे जब कांग्रेस के साथ अगर वहाँ अलायंस है तो क्या लगता है कि बिहार में अलायंस नहीं होगा? हम लोग का तो महागठबंधन आज नहीं 2019 से जो है, तो 2019 से हम लोग महागठबंधन में हैं, सब लोग मिल के रह रहे हैं। सारे कार्यक्रम जितने हुए हैं मैक्सिमम कार्यक्रम में महागठबंधन के तमाम साथी आए हैं। चाहे आरजेडी ने बिहार बंद का ऐलान किया हो, उसमें देखे थे आप, मुकेश सहनी जी भी थे, मांझी जी भी थे, उपेंद्र कुशवाहा जी भी थे। हम लोगों ने जो कार्यक्रम किया था उसमें भी सर राम मनोहर लोहिया जी की जो पुण्यतिथि थी उसमें सारे नेता लोग आए थे, कांग्रेस के भी सब लोग थे। अभी चूड़ा दही का जो भोज हुआ था कांग्रेस के सदाकत आश्रम में, आपने देखा मदन मोहन झा जी जिन्होंने किया था, उसमें महागठबंधन के सभी शीर्ष नेतृत्व थे वहाँ।
एक साथ आप लोग आ रहे हैं, लेकिन वोट अब लगातार नीतीश कुमार लेते जा रहे हैं, चाहे राजपूतों का हो, आनंद मोहन की रिहाई की बात कर दी है।
देखिए नीतीश जी की तो जनाधार अब कुछ बचा ही नहीं है। अगर जनाधार बचा रहता तो आज इलेक्शन के वक्त में उनको आनंद मोहन की याद आ रही है। भाई आनंद मोहन जी को अगर उनको जेल से निकलवाना था, छुड़वाना था, तो वो अभी क्यों चर्चा कर रहे हैं? आज से बहुत पहले हो जाना चाहिए था। आज आप राजपूतों के जो है सो हितचिंतक बन रहे हैं, कुछ दिन में जो है आप मुसलमानों के हितचिंतक के लिए Shahbuddin की भी बात करेंगे। भाई तो जहां आनंद मोहन जी, मैं स्वागत करता हूं कि आनंद मोहन जी की अगर रिहाई करवाते हैं, मेरे लिए बहुत खुशी है व्यक्तिगत रूप से।
उसी रूप में Shahbuddin की भी जैसे रिहाई करवा दें। तो वोट बैंक के लिए कुछ भी इस तरह के हथकंडे अपनाने से जो है नीतीश जी की जनाधार नहीं बढ़ने वाली है। बिहार की जनता अपने आप को ठगा हुआ और छला हुआ महसूस कर रहा है। बिहार की जनता को क्या मिला आलोक जी? आज अगर मिला है तो समस्याओं से ग्रसित जैसे प्रदेश मिला है कि अनंत समस्याएं हैं, समस्या एक दो थोड़ी है। आप देख लीजिए शिक्षकों की स्थिति, अभी मानव श्रृंखला आपने लगाया, कई करोड़ रुपया आप लगा दिए, समान काम के लिए समान वेतन की बात शिक्षक लोग करते हैं, आपके पास पैसा नहीं है और आप सुप्रीम कोर्ट के आदेश की भी बात कहते हैं कि नहीं मानेंगे कि मेरे पास पैसा नहीं है, और आज मानव श्रृंखला लगाने पे आप इतना करोड़ खर्चा कर देते हैं। तो कहाँ से अपना चेहरा चमकाने के लिए।
लेकिन न्याय तो मिला है ना, मुजफ्फरपुर महापाप में अब दोषियों पर कार्रवाई तो हो रही है।
देखिए मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड पे देखिए कोर्ट का चीज़ है, कोर्ट ने जो फैसला दिया है 20 में से 19 को जैसे दोषी साबित किया है। और मैं कहता हूं, पहले भी कोर्ट ने कहा था कि बिना सरकार के सह के इस तरह का घटना का अंजाम नहीं किया जा सकता है। आप इतनी बड़ी घटना हो जाए, इतनी सारे लड़कियों के साथ बलात्कार के कांड हो जाए, तो सरकार की सहभागिता, सरकार के लोगों की जैसे मिली भगत तो थी। अभी तो फैसला आना बाकी है, किसको कितना पनिशमेंट मिलेगा। मुझे लगता है पनिशमेंट में कोर्ट जो है क्या कहती है नहीं कहती है उसमें देखने की चीज़ है। लेकिन सरकार पर जो दाग लग चुका है बालिका गृह कांड का, वो दाग तो दुनिया का कोई सर्फ और साबुन जो है सो साफ नहीं कर सकता है।
तो 2020 में क्या है, दाग उनके लिए बहुत चिंता खड़ा कर देगा,
निश्चित रूप से यानी बिहार की जो इनका दाग लगा हुआ है, कितने भी छटपटाहट इनकी हो जाए, तरह तरह के हथकंडे अपना लें, तोड़ फोड़ की राजनीति भी करें, कुछ भी करें। अब प्रशिक्षण शिविर कर रहे हैं राजगीर में, आपने ही पूछा मुझे बोला, अब प्रशिक्षण शिविर में वो नहीं जा रहे हैं, उनके पार्टी के तमाम लोग हैं।
लेकिन वो तो नहीं जा रहे हैं।
मैं कहता हूं सारी पार्टी प्रशिक्षण शिविर करती है, आयोजन करती है। मैं कहता हूं नीतीश जी, आपके जो लोग भी वहां जा रहे हैं उनको कहिए कि अपने कार्यकर्ताओं को बताएं कि जनता को छलने का काम मत करो, जनता को ठगने का काम मत करो, जनादेश की चोरी मत करो, जनता का सेवक हो, लूटो मत जैसे सरकारी खजानों से पैसे। इस तरह की अगर वो तालीम अगर अपने कार्यकर्ताओं को देते हैं तो अच्छा मैसेज आएगा। क्योंकि नीतीश जी पे जैसे एक आरोप नहीं है, जनादेश की चोरी से लेके मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड से लेके सृजन घोटाले से लेके तमाम तरह के जैसे लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति से लेके आप तमाम तरह के जैसे समस्याओं से ग्रसित प्रदेश बना दिया है। तो दाग तो एक नहीं है, दाग तो अनंत है। इस दाग को तो कितने भी क्या, कोई भी वॉशिंग मशीन भी जब डाल दीजिए, वॉशिंग मशीन से भी साफ होने वाला दाग नहीं है ये।
देखिए, अनंत दाग हैं और इस दाग को साफ कैसे कर पाएगी एनडीए, ये बड़ा सवाल है। और देखने वाली बात यह है कि वोटों को जुटाने के लिए क्या आने वाले दिनों में Shahbuddin की भी रिहाई की मांग करेंगे, ऐसा विपक्ष कह रहा है। LiveCities देखते रहे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।